हेलो दोस्तों, तो स्वागत है आपका pepcoding के Youtube चैनल पे। तो आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं हमारा अगला सवाल, जो कि है डिस्टिंक्ट एब्सोल्यूट एरे एलिमेंट्स। तो इस सवाल में हम लोगों को एक एरे मिला इनपुट में, जो कि सॉर्टेड ऑर्डर में होगा, और हम लोगों को उस एरे में कितने डिस्टिंक्ट एब्सोल्यूट वैल्यूज़ प्रेजेंट है उसका काउंट रिटर्न करना है। तो चलते एक बार ओपन बोर्ड पे। तो ये रहा एरे, अब हम लोगों को ऐसा एरे इनपुट में मिलेगा मिलेगा जो कि सॉर्टेड ऑर्डर में। तो इसमें हम लोगों को डिस्टिंक्ट एब्सोल्यूट नंबर्स कितने हैं उसका काउंट रिटर्न करना है। पहले तो देख लेते हैं कि डिस्टिंक्ट क्या होता है, डिस्टिंक्ट नंबर्स कितने हैं, डिस्टिंक्ट नंबर्स कितने हैं इसमें। तो पहले माइनस थ्री आएगा, फिर से नहीं आएगा क्योंकि सेम हो जाएगा, फिर फिर माइनस टू आएगा, माइनस वन आएगा, वन थ्री फोर फाइव, ओके, इतने डिस्टिंक्ट नंबर्स अवेलेबल है इस एरे में। और हम लोगों को क्या बताना है, डिस्टिंक्ट एब्सोल्यूट। तो एब्सोल्यूट में क्या आएगा, अगर मान लो हम लोगों के पास माइनस थ्री है और प्लस थ्री है यहाँ पर, तो माइनस थ्री का एब्सोल्यूट थ्री आता है और प्लस थ्री का एब्सोल्यूट भी थ्री आता है। तो इसको दो बार काउंट नहीं किया जाएगा, ऑब्वियसली दो बार काउंट किया नहीं जाएगा क्योंकि एब्सोल्यूट ले रहे हम, तो एक बार ही काउंट करे किया जाएगा। तो इसका एब्सोल्यूट ले लेंगे, माइनस थ्री का आया थ्री, फिर से माइनस टू का एब्सोल्यूट क्या आता है, फिर से देखते हैं, माइनस टू का एब्सोल्यूट टू आता है, तो इसको भी एक ही बार काउंट किया जाएगा और वो टू होगा। माइनस वन और वन का एब्सोल्यूट वन आएगा, उसको काउंट किया जाएगा। अब वन नहीं आएगा, क्यों क्यों नहीं आएगा, क्योंकि पहले वन आ चुका है। वन माइनस वन का एब्सोल्यूट एंड वन का एब्सोल्यूट सेम ही होता है, तो फिर से वो वन नहीं आएगा। अब थ्री थ्री भी नहीं आएगा, फोर फोर आएगा क्योंकि फोर पहले आ नहीं चुका हमारे साथ, और फाइव फाइव भी आएगा। तो ये पांच नंबर्स डिस्टिंक्ट एब्सोल्यूट नंबर्स है इस एरे में। तो हम लोगों को ये पांच as a count, five as a count return करना है। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए एज डिस्टिंक्शन का कुछ तो अगर क्वेश्चन में आता है तो हर किसी के दिमाग में सिर्फ हैश मैप हैश सेट का ज़्यादा अप्रोच आ जाता है। तो इस सवाल में हम लोगों को एक कंडीशन ऐसी मिली है कि स्पेस ज़्यादा यूज़ ही नहीं करना, मतलब स्पेस यूज़ ही नहीं करना, O of N O of one का ही स्पेस यूज़ करना है। तो यहाँ पर हम लोग हैश मैप हैश सेट का यूज़ कर नहीं सकते। तो देखते क्या क्या अप्रोच लगेगा। स्पेस अगर ओ ऑफ वन में करना है तो हम लोग क्या करेंगे, क्योंकि ये एरे सॉर्टेड ऑर्डर में है तो हम लोग पॉइंटर्स का भी यूज़ कर सकते हैं। तो देखते कि अगर एरे ऐसा होता three minus three minus three minus two, ठीक है एक मिनट, Minus two minus one zero one two three. तो हम लोग दो पॉइंटर ले लेंगे, आई और जे, एक स्टार्टिंग पे रहेगा और एक एंडिंग पॉइंट पे रहेगा। अब यहाँ पर क्या आया, माइनस थ्री आया, थ्री आया। हम लोगों ने क्या करा, दोनों का एब्सोल्यूट चेक करा, अगर सेम है तो एक काउंट बढ़ा दो, तो एक काउंट बढ़ा दिया, एक हो गया काउंट, और आई को आगे भेज दिया और यहाँ पर जे को आगे भेज दिया। मान लो कि अगर यहाँ पर थ्री होता और एक थ्री होता और जे इस थ्री को पॉइंट कर रहा है, अब अब आते फिर से थ्री मिल गया, और अगर मान लो यहाँ पर भी यहाँ पर भी माइनस थ्री होता और ये आई इसको पॉइंट कर रहा है। अब दो पॉइंटर तो ले ले हमने, अब फिर से ये चेक कर रहा है क्या माइनस थ्री और थ्री का एब्सोल्यूट क्या है, तो एब्सोल्यूट माइनस थ्री और थ्री का थ्री है, तो फिर से एक काउंट ऐड कर देंगे। तो इससे क्या प्रोड्यूस हो रहा है, थ्री और, और आगे फिर से एक बार थ्री आ गया, तो ये वाला ये वाला नहीं चाहिए हमको। तो हम लोग क्या करेंगे, दो पॉइंटर तो लेंगे लेंगे जो स्टार्टिंग पे रहेंगे, यहाँ पर आई और जे, और, और दो पॉइंटर लेंगे जो चेक करेंगे। अगर मैं यहाँ पर हूँ खड़ा तो मुझे पता होना चाहिए लास्ट वाला एलिमेंट कौन सा था, क्योंकि ये सॉर्टेड ऑर्डर में सिर्फ लास्ट वाला एलिमेंट भी हमारे पास होगा तो भी हम, हम लोगों को पता चल जाएगा कि हमारा रिपीटेड एलिमेंट या हम, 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 हमारी जो वैल्यू है वही वैल्यू का एलिमेंट पहले आ चुका है या नहीं। तो हम लोग क्या करेंगे, ये वाला पॉइंट ले लेंगे, हम लोगों को पता होना चाहिए इसलिए। अब चेक करा माइनस थ्री और थ्री का एब्सोल्यूट, अब वो आया वन, तो वन हम लोगों ने काउंट में ऐड कर दिया। अब अगली बारी तो ये बढ़ा दिया, आई बढ़ा दिया और जे बढ़ा दिया, ठीक है। अब क्या करा, अब चेक करा, फिर से ये दोनों आ रहे सेम आ गए। अब चेक करना है हम लोगों को कि हमसे पहले कोई माइनस थ्री इस साइड वाला चेक करेगा कि हमसे पहले कोई माइनस थ्री आ चुका है, इस साइड वाला चेक करेगा कि मेरे आगे कोई थ्री आ चुका है, मतलब उसके लिए भी दो पॉइंटर लगेंगे और तो ऐसे पॉइंटर्स लगेंगे चार। तो देखते एक बार यूज़ करते फास्ट, तो आई और जे पॉइंटर लगेंगे, आई और जे दोनों इस इस साइड में हो गए। अब एक ले लेंगे प्रीवियस जो इसकी वैल्यू स्टोर करेगा, जो इसके पिछला वाला पॉइंट है। अगर मैं यहाँ पर हूँ तो ये वाली वैल्यू ये प्रीवियस वाला स्टोर करेगा। नेक्स्ट अगर मैं यहाँ पर हूँ तो ये, ये वाली वैल्यू स्टोर करेगा, और एक काउंट का ले लेंगे जो काउंट स्टोर करता करता चला जाएगा। अब यहाँ पर चेक कर रहे हैं हम कि जो माइनस थ्री है इसका एब्सोल्यूट और फाइव का एब्सोल्यूट, थ्री का एब्सोल्यूट छोटा है फाइव से, तो क्या करेंगे हम? अगर थ्री का एब्सोल्यूट छोटा है फाइव के एब्सोल्यूट से, तो हम लोग ये तो मानते हैं कि थ्री छोटा है, और हम लोगों को क्या करना चाहिए कि हम लोगों को चेक भी करना है कि अगर माइनस थ्री और थ्री प्रेजेंट है इस एरे में, अगर थ्री प्रेजेंट है इस एरे में, तो इसके लिए भी चेक करना है हम लोगों को। तो हम लोग क्या चेक कर रहे हैं यहाँ पर कि फाइव बड़ा है, अभी के लिए फाइव बड़ा है, और मुझे क्या चाहिए, पॉसिबिलिटी क्या चाहिए, मेरे मेरे जैसा, मेरे जितना ही एक एब्सोल्यूट आना चाहिए। मैं इसके लिए ट्राई करूँगा ज़्यादा। ज़्यादा मेरी प्रेफरेंस किस पे रहेगी कि अगर मैं माइनस थ्री हूँ तो मैं प्लस थ्री को ढूंढता ढूंढता चला जाऊँ। अब यहाँ पर क्या है, three is less than five. अगर थ्री लेस देन फाइव है तो हम लोग क्या बोलेंगे, ये तो डिस्टिंक्ट एब्सोल्यूट हम लोगों को एक मिल गया और हम लोग इसको अपडेट करके यहाँ चलाए चले आएंगे। क्यों? क्योंकि ये सॉर्टेड ऑर्डर में, ये एरे सॉर्टेड ऑर्डर में है, तो एक पॉसिबिलिटी है हमारे पास कि हम लोगों को थ्री मिल सकता है। अगर थ्री मिल सकता है तो हम उसके पास चले जाएंगे, ज़्यादा प्रेफरेंस उस इस इसके ऊपर ज़्यादा प्रेफरेंस रहेगा हमारा। तो हम लोग क्या करेंगे, फाइव को एक काउंट में ऐड कर देंगे। एक तो इंस्टिंक्ट डिस्टिंक्ट एब्सोल्यूट हम लोगों को मिल गया, तो जे को अपडेट कर देंगे, जे को उठाया, माइनस माइनस कर दिया और नेक्स्ट में डाल दिया। अब यहाँ पर क्या स्टोर करेंगे, एक default value means infinity minus infinity और प्लस इन्फिनिटी। अब इसको अपडेट कर दिया फाइव से, क्योंकि अब मैं यहाँ पर हूँ, मेरे नेक्स्ट में फाइव एलिमेंट पड़ा है। अब चेक कर रहा हूँ फिर से कि माइनस थ्री है और फिर से फाइव आया। अब चेक करना है, अब अब मैं काउंट नहीं बढ़ा सकता, क्यों? क्योंकि मैं पहले बार पहली बार उसको ऐड कर चुका हूँ। तो मैं चेक करूँगा काउंट बढ़ाने से पहले कि मेरे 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 आने से पहले कोई फाइव आ चुका है क्या। हाँ, तो ये नेक्स्ट के साथ कंपेयर करेगा खुद को और फाइव आ चुका है, इसलिए क्या करेगा, खुद को अपडेट, जे को अपडेट कर देगा और आगे चला जाएगा, पीछे चला जाएगा जे, और इसमें फिर से फाइव ऐड हो, हो जाएगा। अब माइनस थ्री और फोर, अब फिर से थ्री छोटा है फोर से, माइनस थ्री मतलब एब्सोल्यूट वैल्यू ले रहे हैं हम, तो थ्री छो, छो, फोर से छोटा है, तो यहाँ पर क्या हो रहा है, फिर से हम लोगों को फिर अब ये चेक करने के बाद हम लोग चेक करेंगे नेक्स्ट के साथ, क्या मेरे मेरे से पहले कोई फोर आ चुका है, तो यहाँ पर ये बोलेगा फोर तो नहीं आ चुका, तो आप एक डिस्टिंक्ट एब्सोल्यूट हो। तो हम लोग फिर से एक काउंट बढ़ा देंगे और जे को अपडेट कर देंगे, J minus minus, and next में भी फोर डाल देंगे। अब चेक करेंगे, अब इम्पोर्टेंट पोजीशन पे आ चुके हैं हम, माइनस थ्री और प्लस थ्री आया। अब अब क्या हुआ, माइनस थ्री और प्लस थ्री दोनों भी इक्वल है, दोनों के एब्सोल्यूट निकाल लेंगे और वो इक्वल आएंगे। और अब अगर दोनों इक्वल है, एक मिनट, अगर दोनों इक्वल है तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोगों को एक ही लेना है इन दोनों में से, तो एक को ऐड कर देंगे काउंट में। अब अब क्या करेंगे, दोनों को बढ़ाएंगे, क्योंकि दोनों को चेक करा हमने, दोनों का इक्वल है, इसलिए यहाँ से आई बढ़ेगा वो आई प्रीवियस में ऐड होगा, यहाँ से जे घटेगा, वो जे नेक्स्ट में ऐड होगा as a three and as a count two three as a count हम लोगों ने ऐड कर दिया था तो काउंट में ऐड नहीं होगा फिर से। अब अब नेक्स्ट कंडीशन पे आ चुके हैं, मतलब अगर सेम नंबर आते हैं, एब्सोल्यूट अगर सेम आता है तो हम लोग क्या कर रहे हैं कि प्रीवियस में भी अपडेट कर दे रहे। अब यहाँ पर हूँ मैं तो मेरे पास प्रीवियस वाला ये एलिमेंट चाहिए, और अगर मैं यहाँ पर हूँ तो मेरे पास नेक्स्ट वाला ये एलिमेंट चाहिए। तो अगर मैं यहाँ पर हूँ तो मुझे प्रीवियस माइनस थ्री मिल रहा है क्या नहीं? हाँ मिल रहा है, तो वही चाहिए था। और अगर मैं यहाँ पर हूँ तो नेक्स्ट एलिमेंट थ्री मिल रहा है या नहीं, ये चेक कर रहा हूँ। अब ये सारी कंडीशन ट्रू हो गई। अब फिर से चेक करे जा रहे। अब यहाँ पर देखो, अब ये array of I greater than one आ गया, मतलब इस वाले साइड का एलिमेंट एब्सोल्यूट करने के बाद बड़ा आ रहा है इस वाले साइड से। तो अब हम लोग क्या करने जा रहे हैं यहाँ पर कि अगर थ्री बड़ा है वन से, तो अगर फिर से वो पॉसिबिलिटी चेक करे जा रहे हैं कि वन को माइनस वन के साथ पेयर करने को मिलेगा या नहीं, या सेम वैल्यूज़ आए आएंगी या नहीं। तो फिर से अगर थ्री बड़ा है वन से तो हम लोग क्या करेंगे, चेक करेंगे काउंट बढ़ाने से पहले क्या ये डिस्टिंक्ट एब्सोल्यूट है, प्रीवियस में ऑलरेडी आ चुका है तो नहीं है, तो हम लोग आई को अपडेट करके आगे चले जाएंगे। अब फिर से चेक करा माइनस टू और वन, क्या अब यहाँ पर फिर से चेक करा जा रहा है क्या इक्वल है, नहीं इक्वल तो नहीं है, ये तो बड़ा है, तो ये चेक करेगा प्रीवियस के साथ, क्या प्रीवियस में माइनस टू पड़ा है, तो प्रीवियस में माइनस टू नहीं पड़ा, इसकी वजह से हम लोगों ने फिर से एक डिस्टिंक्ट एब्सोल्यूट ढूंढ लिया है और हम लोग क्या करेंगे उसको प्रीवियस में अपडेट कर देंगे और आई को प्लस प्लस कर देंगे। अब माइनस वन और वन, वन इन दोनों का एब्सोल्यूट वन आएगा और अब यहाँ पर क्या होगा, इन दोनों का एब्सोल्यूट वन आएगा, तो यहाँ पर फिर से एक एब्सोल्यूट मिल गया हम लोगों को, डिस्टिंक्ट एब्सोल्यूट। यहाँ पर प्रीवियस में माइनस वन ऐड हो गया, नेक्स्ट में वन ऐड हो गया और आई बढ़ के आगे चला गया और जे बढ़ जे कम होके यहाँ पर आ गया। अब हम लोगों ने पूरे एरे में ट्रैवर्स कर चुके, अब पूरा एरे ट्रैवर्स हो चुका है। तो इस ये पांच काउंट हम लोगों को एक काउंट मिल गया जो कि फाइव है, तो हम लोग इसको रिटर्न करेंगे। तो इस तरीके से इसको सॉल्व करने जा रहे हैं। तो एक बार फिर से मैं पार्स करके देखता हूँ, दिखाता हूँ आपको कि क्या हो रहा था और क्या होना चाहिए। तो फिर से यहाँ पर आई रहेगा, यहाँ पर जे रहेगा, यहाँ पर प्रीवियस पॉइंट रहेगा, प्रीवियस पॉइंट, यहाँ पर नेक्स्ट पॉइंट, ओके। तो प्रीवियस पॉइंट, नेक्स्ट पॉइंट और एक काउंट ले लेंगे। फिर से चेक करने जा रहे हैं, क्या यहाँ पर आई का जो एब्सोल्यूट आएगा वो आएगा थ्री, माइनस थ्री का थ्री और जे का आएगा फाइव, जो कि बड़ा है थ्री से। तो हम लोग प्रेफरेंस क्या रहेगी कि क्योंकि ये एरे सॉर्टेड है तो हमारी प्रेफरेंस ये रहेगी कि माइनस थ्री को थ्री के साथ मीट करने के लिए मिले, मीटिंग करने के लिए मिल जाए। क्यों? क्योंकि हम लोग वो चेक करे जा रहे हैं कि यहाँ पर सेम अगर एब्सोल्यूट आता है तो हम लोग क्या करेंगे, अगर सेम एब्सोल्यूट आता है तो हम लोग क्या करेंगे, उसके ऊपर ज़्यादा प्रेफरेंस रहेगा। तो हम लोगों ने यहाँ पर फाइव के लिए ये कर दिया, फाइव फाइव यहाँ पर क्या करेगा, इन्फिनिटी माइनस इन्फिनिटी, फाइव को चेक करेंगे नेक्स्ट के साथ, क्या वो इक्वल है, नहीं है, तो एक डिस्टिंक्ट मिल गया तो वन कर दो, और डिस्टिंक्ट मिल गया है इसलिए इसको अपडेट करो, माइनस माइनस करो। अब इसमें ऐड भी कर दो तो फाइव मिल गया। अब फिर से आया, फिर से चेक करे जा रहा है कि माइनस थ्री और फाइव, माइनस थ्री और फाइव, इन दोनों का कंपैरिजन हुआ, फिर से वैसे आया। अब वो खुद को डिस्टिंक्ट बोलने से पहले चेक करेगा कि वो नेक्स्ट के साथ, नेक्स्ट वाला जो एलिमेंट उसके नेक्स्ट में जो पड़ा वाला एलिमेंट है वो सेम है, हाँ वो सेम है, इसकी वजह से वो क्या करेगा, खुद को ऐड करेगा, जे को माइनस माइनस करेगा और काउंट में कुछ चेंज नहीं आएगा। ओके, अगर अब अब फोर के साथ चेक हो रहा है माइनस थ्री, अब फिर से ये वाला एलिमेंट बड़ा है, ये वाला एलिमेंट इससे बड़ा है, तो हम लोग क्या करेंगे, फिर से ये वाला बड़ा है और ये इसके, अब ये वाला चेक होने के बाद हम लोग पहली चेक लगाएंगे कि नेक्स्ट पे जो इसके नेक्स्ट पे पड़ा हुआ एलिमेंट इसके साथ इसकी वैल्यू के इक्वल है, तो इसकी वैल्यू के इक्वल नहीं है, तो फिर से हम लोगों को एक काउंट मिल गया डिस्टिंक्ट वाला, तो हम लोगों ने उसको नेक्स्ट में ऐड करा और जे को माइनस कर दिया। अब आया, अब मेन पोजीशन पे आए हम, जो हम लोगों को चाहिए थी, जो प्रेफरेंस हम लोग दे रहे थे कि अगर माइनस थ्री और थ्री इन दोनों का एब्सोल्यूट सेम आता है तो इस पोजीशन पे हम लोग क्या करेंगे, क्या काम करेंगे, एक्चुअली काम क्या है हमारा यहाँ पर आके, तो ये काम क्या है, माइनस थ्री माइनस थ्री और प्लस थ्री, अगर इसका एब्सोल्यूट मतलब इसका एब्सोल्यूट सेम ही आएगा, सेम आता है तो हम लोगों को फिर से इस थ्री को चेक करने की ज़रूरत नहीं है। तो हम लोग क्या करेंगे, प्रीवियस को अपडेट करेंगे, नेक्स्ट को इस वाले थ्री से अपडेट करेंगे, आई को बढ़ाएंगे, जे को घटाएंगे और एक थ्री का हम लोगों को अलग अलग सा डिस्टिंक्ट एब्सोल्यूट मिल गया, तो हम लोग इसमें काउंट प्लस कर देंगे। अब फिर से माइनस थ्री आया और वन आया, अब ये चेक कर रहा है। अब जैसे थ्री के लिए हम माइनस थ्री के लिए थ्री ढूंढा, जैसे वैसे ही वन के लिए माइनस वन ढूंढने की कोशिश करेंगे, तो यहाँ पर क्या होगा, ये थ्री है मैक्सिमम वन से, माइनस थ्री है पर एब्सोल्यूट करने के बाद थ्री मैक्सिमम आया वन से। अब यहाँ पर प्रेफरेंस इसको देने वाले है, तो यहाँ पर क्या करेंगे कि आई वाला ये वाला एलिमेंट जो है ये चेक करेगा क्या प्रीवियस में मेरी इक्वल वैल्यू पड़ी है, यहाँ पर माइनस थ्री है सॉरी, तो क्या प्रीवियस में मेरी इक्वल वैल्यू पड़ी है, हाँ, तो वो बोलेगा हाँ, तो कुछ ना करेंगे आगे चले जाएंगे। अब माइनस टू और वन की बारी, फिर से टू ग्रेटर देन वन है, तो यहाँ पर क्या करेंगे, जो ग्रेटर वैल्यू होगी उसको हम लोग इसमें ऐड कर देंगे और चेक यहाँ पर चेक भी करेंगे पहले प्रीवियस में है क्या नहीं, तो प्रीवियस में नहीं थी तो हमने ऐड कर दी माइनस टू और काउंट बढ़ा दिया यहाँ पर। अब ये करने के बाद आई को आगे बढ़ा देंगे और चेक करेंगे माइनस वन और वन का एब्सोल्यूट। अब माइनस वन और वन का एब्सोल्यूट सेम आएगा, फिर से सेम आया तो यहाँ पर क्या करेंगे, इसमें माइनस वन ऐड कर देंगे, इसमें नेक्स्ट में वन कर देंगे। यहाँ पर हम लोगों को एक नया काउंट मिला है, नया डिस्टिंक्ट एब्सोल्यूट मिला है, तो वो कर देंगे, आई को बढ़ाएंगे, यहाँ जाएगा आई, आई यहाँ जाएगा, जे यहाँ आएगा। तो हम लोगों का ये पूरा पार्स फिर से हो चुका है और ये वाला काउंट हम लोगों को मिलने वाला है, ठीक है। तो मैं आशा करता हूँ कि मतलब मैं आप लोगों को एक रिक्वेस्ट करता हूँ कि जाओ फिर खुद से कोड करके आओ पहले और फिर से वीडियो देखना स्टार्ट करो। तो हम लोग इसका कोड देखते हैं एक बार ऊपर ऊपर से। तो ये हम नाडोज के पोर्टल पे आ चुके हैं, थोड़ी फॉन्ट साइज़ बढ़ा लेते हैं। अब आते हैं हम लोगों को क्या चाहिए था, एक आई लेंगे एक जे लेंगे, int I equals to zero, int j equals to array dot size minus one. अब एक प्रीवियस वाला लेंगे और एक आगे नेक्स्ट वाला लेंगे। तो प्रीवियस में क्या स्टोर था, प्रीवियस में स्टोर था इंट मिन जो कि माइनस इन्फिनिटी है, और जो नेक्स्ट था उसमें क्या स्टोर था, इंट मैक्स, ठीक है। अब एक काउंट भी लेंगे, काउंट इक्वल्स टू ज़ीरो, एक मिनट, काउंट इक्वल्स टू ज़ीरो। अब पहला काम हम लोगों को उस एरे पे ऊपर पार्स करना है, तो हम लोग लूप लगाएंगे कि एल आई छोटा होना चाहिए जे से, छोटा और इक्वल हो जाए तो भी चलेगा, ठीक है। अब आते ही चेक करेंगे abs of, abs of array of I, क्या वो इक्वल इक्वल है एप्स ऑफ क्या वो इक्वल इक्वल है abs of array of J से, क्या वो इक्वल इक्वल है abs of array of J से। अगर इक्वल इक्वल होता है तो, तो काम करेंगे कुछ। अगली कंडीशन एल्स if में क्या abs of array of J I sorry I क्या ये छोटा है abs of array of J से, क्या ये छोटा है एरे ऑफ जे से। और लास्ट में एक कंडीशन आएगी क्या एप्स ऑफ आई बड़ा है एरे ऑफ जे से। तो यहाँ पर आते पहले चेक करेंगे हम लोग कि अब लोग हम लोग क्या देख रहे हैं कि या ये छोटा एलिमेंट है इससे, ये वाला एलिमेंट पहला एलिमेंट हम लोगों ने देखा था थ्री फाइव से छोटा था, थ्री फाइव से छोटा था। हम लोग क्या देख रहे थे फिर यहाँ पर आते चेक करा कि absolute of array of I is, अगर ये लेस देन होगा absolute of array of J से, तो पहला काम करते थे काउंट बढ़ाने से पहले काम करते थे कि वो नेक्स्ट के साथ चेक कर रहे थे क्या नेक्स्ट पे रखा हुआ एलिमेंट मेरे, मेरे, मेरे इक्वल है। अगर वो इक्वल था तो हम लोग काउंट नहीं बढ़ाते थे, अगर इक्वल नहीं था तो काउंट बढ़ाएंगे। तो वो कंडीशन डाल लेते कि अगर, अगर एरे ऑफ जे पे रखा हुआ element not equals to next है तो हम लोगों का काउंट काम है कि काउंट को प्लस प्लस करते जाओ और यहाँ पर आते ही जे को पहले अपडेट करो नेक्स्ट को। अब हम लोगों ने नेक्स्ट को अपडेट कर दिया किससे, एरे ऑफ जे से, कि ये एलिमेंट अब हमारे पास आ चुका है और जे को अपडेट कर दिया। नेक्स्ट को पहले अपडेट करेंगे फिर उसके बाद जे को अपडेट करेंगे। अब ये काम यहाँ पर हो गया। अब एल्स पार्ट में, एल्स में क्या करेंगे, चेक करेंगे कि एरे ऑफ आई क्या ये इक्वल है। अगर इक्वल है तो काउंट नहीं बढ़ा, बढ़ा जाएगा, अगर not equal है तो ये काउंट को बढ़ाएगा। हम लोगों को काउंट को बढ़ा दिया और प्रीवियस में अपडेट कर दिया एरे ऑफ जे को, सॉरी I को, और यहाँ पर आई क्या होगा प्लस प्लस। तो ये होगा इसके लिए। अगर सेम नहीं है तो उसके लिए, अगर सेम है तो क्या कंडीशन हम लोगों ने लगाई थी, अगर सेम होता है तो, अगर, अगर हमारा आई और जे, मान लो कि हमारा आई जे, आई जे यहाँ पर है, आई यहाँ पर है, जे यहाँ पर है, अगर हमारा आई जे यहाँ पर है तो हम लोग चेक करते थे क्या ये वाला एलिमेंट पहले मिल चुका है, क्या ये वाला एलिमेंट पहले मिल, मिल चुका है। अगर नहीं मिल चुका तो हम लोग एक डिस्टिंक्ट एब्सोल्यूट बनाते थे, उसका एक ही काउंट इंक्रीज करते थे और उसको इसका एक ही काउंट इंक्रीज करते थे और इसको मान लो इसमें कुछ भी नहीं है तो इसमें प्रीवियस में उसको ऐड करेंगे, नेक्स्ट में उसको ऐड करेंगे और आई को यहाँ पर उठा के यहाँ डाल देंगे और जे को यहाँ से यहाँ ला, ला देंगे। तो वो कंडीशन लिख लेते हैं कि अगर array of i is not equals to previous and and array of j not equals to next, अगर ये कंडीशन ट्रू है तो ही हम काउंट को प्लस प्लस करेंगे, नहीं तो प्रीवियस को अपडेट, प्रीवियस को अपडेट कर दो किससे, एरे ऑफ आई से, नेक्स्ट को अपडेट कर दो किससे, एरे ऑफ जे से। अगर ये अपडेट हो चुका है तो आई को प्लस प्लस कर दो, जे को माइनस माइनस कर दो, तो ये हमारा कोड हो गया। और लास्ट में हम लोग ज़ीरो की वजह जगह काउंट को रिटर्न करेंगे। ठीक है, तो एक बार इसको रन करके देखते हैं चलता है नहीं। तो रन तो हो रहा है, सबमिट करके देखते हैं एक बार, तो सबमिट भी हो रहा है। तो इसको, इसका ड्राई रन करके देखते हैं हम लोगों ने क्या क्या करा है। इसको पहले एक बारी में ये कर लेता हूँ मैं, इसको यहाँ से उठाता हूँ और यहाँ लेके आता हूँ। ये रहा हमारा कोड ओपन बोर्ड पे। ठीक है, अब हम लोगों ने क्या करा, पहले आई यहाँ पर रखा था, जे यहाँ पर रखा था, और जो हमारा प्रीवियस एलिमेंट था उस पर हम लोगों ने माइनस इन्फिनिटी स्टोर करा, नेक्स्ट पे इन्फिनिटी स्टोर करा। ठीक है, और काउंट था, पहला काउंट था ज़ीरो। ठीक है, अब हम लोग क्या चेक करेंगे कि i is less than j, no, तो अंदर जाएंगे, absolute of array of i क्या इक्वल है absolute of array of j से, नहीं, तो अ-, अगली कंडीशन चेक करेंगे कि एब्सोल्यूट ऑफ आई क्या छोटा है एब्सोल्यूट ऑफ जे से, क्या थ्री फाइव से छोटा है, हाँ थ्री फाइव से छोटा है, तो हम लोग क्या करेंगे, हाँ थ्री फाइव से छोटा था तो हम लोगों ने चेक करा कि क्या एरे ऑफ जे पे, ये वाला एरे ऑफ जे पे जो रखा हुआ एलिमेंट है क्या वो नेक्स्ट में अवेलेबल है, तो वो वाला एलिमेंट नेक्स्ट में अवेलेबल नहीं है, तो ये वाली कंडीशन ट्रू हुई, तो इसकी वजह से हम लोगों ने क्या करा, काउंट को इंक्रीज़ कर दिया। ठीक है, क्या क्या करा है देखो, फाइव क्या इसमें प्रेजेंट है, नहीं है तो काउंट इंक्रीज होगा, अगर फाइव इसमें प्रेजेंट है तो काउंट इंक्रीज नहीं होगा। तो यहाँ पर काउंट इंक्रीज करा, जे को माइनस माइनस करा, देखो नेक्स्ट में इसको अपडेट भी कर दिया, फाइव डाल दिया। अब फिर से चेक करेंगे, फिर से ऊपर जाएंगे, चेक करेंगे क्या absolute of minus, minus three and absolute of five क्या इक्वल है? नहीं है, तो फिर से इस कंडीशन में आया, फिर से चेक कर रहा है कि एब्सोल्यूट ऑफ आई क्या थ्री छोटा है फाइव से? हाँ थ्री छोटा है फाइव से, तो फिर से अंदर आके चेक करेंगे क्या array of J is not equals to next, क्या array of J is not equals to X, but तो ये तो इक्वल है यहाँ पर, फाइव तो फाइव के इक्वल है, तो हम लोग काउंट ना बढ़ाते हुए यहाँ पर नेक्स्ट में उसको ऐड करेंगे फिर से इस फाइव को, और जे को अपडेट कर देंगे जे माइनस माइनस, ठीक है। अब, अब फिर से माइनस थ्री फोर, क्या थ्री फोर से छोटा है? यहाँ पर नहीं जाएगा क्या, क्योंकि इक्वल नहीं है। क्या थ्री फोर से छोटा है? एक मिनट, क्या थ्री फोर से छोटा है? हाँ छोटा है, तो फिर से अंदर जाएगा, देखेगा क्या एरे ऑफ जे पे, जे पे पड़ा हुआ एलिमेंट नेक्स्ट में अवेलेबल है, तो नहीं है, तो काउंट बढ़ा जाए, तो काउंट हो गया टू, और इसको नेक्स्ट में अपडेट करते जाओ, ये हो गया फोर, जे को कर दिया माइनस। अब यहाँ पर मेन कंडीशन, क्या माइनस थ्री और थ्री का एब्सोल्यूट इक्वल है? क्या माइनस, माइनस थ्री का एब्सोल्यूट और थ्री का एब्सोल्यूट इक्वल है? हाँ इक्वल है, तो हम लोग क्या चेक करेंगे, क्या एरे ऑफ आई पे रखा हुआ एलिमेंट, क्या ये वाला एलिमेंट प्रीवियस में आया है? प्रीवियस तो माइनस इन्फिनिटी है, नहीं, तो ये वाली कंडीशन ट्रू हुई। क्या एरे ऑफ जे पे रखा हुआ एलिमेंट नेक्स्ट में आया है? नहीं है, नेक्स्ट पे, नेक्स्ट पे जो एलिमेंट है वो इक्वल नहीं है, तो ये वाली भी कंडीशन ट्रू हुई, ये वाली कंडीशन ट्रू हुई, इसके लिए, इसकी वजह से हमारा काउंट भी ट्रू हुआ, मतलब एक से इंक्रीज हुआ, तो काउंट एक से इंक्रीज कर दिया। अब नेक्स्ट कंडीशन प्रीवियस में ऐड कर दिया, प्रीवियस में क्या ऐड कर दिया, माइनस थ्री ऐड कर दिया, और नेक्स्ट में ऐड कर दिया array of J that is three, तो ये ऐड कर दिया, आई को इंक्रीज करा, जे को डिक्रीज करा, यहाँ पर क्या करा, आई को इंक्रीज जे को डिक्रीज, ठीक है। अब फिर से क्या थ्री पे रखा हुआ एलिमेंट, क्या मतलब एरे ऑफ वन पे, एरे ऑफ आई पे रखा हुआ एलिमेंट एब्सोल्यूट दैट इज, क्या थ्री इक्वल है वन के? नहीं है। क्या थ्री ग्रेट लेस देन है वन से? क्या थ्री लेस देन है वन से? नहीं है। क्या थ्री ग्रेटर देन है वन से? ये कंडीशन ट्रू हुई, इसकी वजह से एल्स, एल्स में आया, एल्स में आते ही चेक करा कि एरे ऑफ आई पे रखा हुआ element not equals to previous है, ये तो इक्वल है, तो काउंट नहीं बढ़ेगा। क्यों? क्योंकि थ्री का एब्सोल्यूट हम लोगों ने ऑलरेडी स्टोर करा है इसमें, ठीक है। तो ये वाला यहाँ से इसमें अपडेट हो जाएगा कि ये माइनस थ्री था, ये वाला आई बढ़ जाएगा। अब इन दोनों के बीच में कंपैरिजन होगा, तो इन दोनों के बीच में क्या कंपैरिजन होगा, क्या टू इक्वल है वन से? नहीं है। क्या टू ग्रेटर देन है, क्या टू लेस देन है वन से?
सॉरी, क्या टू लेस देन है वन से? नहीं, तो टू ग्रेटर देन है वन से, हाँ ये कंडीशन ट्रू हुई। अगर ये कंडीशन ट्रू होती है तो फिर से चेक करेंगे क्या एरे ऑफ आई पे रखा हुआ एलिमेंट प्रीवियस के नॉट इक्वल है, हाँ नॉट इक्वल ही है, तो हम लोग फिर से काउंट बढ़ा देंगे और प्रीवियस में ऐड कर देंगे, ये माइनस टू ऐड हुआ और आई को प्लस प्लस कर देंगे, आई हो गया प्लस। अब फिर से वो मेन कंडीशन आई जिसमें एब्सोल्यूट इक्वल आते थे, एब्सोल्यूट इक्वल आए तो क्या है वन, क्या वन इक्वल्स टू वन है, हाँ, क्या वन पे ये इस पे रखा हुआ एलिमेंट इसके इक्वल है, नहीं है, तो भाई बढ़ा दो काउंट। और दूसरा भी चेक करेंगे कि क्या इस पे रखा हुआ एलिमेंट इसके बराबर है, तो ये दोनों कंडीशन ट्रू हुई, इसकी वजह से एक काउंट बढ़ गया, वो हो गया फाइव, काउंट हो गया फाइव हमारा। और प्रीवियस में और नेक्स्ट में ऐड कर देंगे, यहाँ पर माइनस वन, यहाँ पर वन ऐड हो गया, और ये पूरा पास हम लोगों ने कर चुका है, कर, कर लिया। मतलब यहाँ पर क्या होगा, आई प्लस होगा, जे माइनस होगा। अब ये कंडीशन ट्रू ही नहीं रहेगी, वाइल कंडीशन में आएंगे नहीं, क्यों? क्योंकि आई ग्रेटर देन हो गया जे से, आई हम लोगों को लेस देन इक्वल्स टू तक ही चाहिए था। तो ये रहा इसका ड्राई रन। तो मैं आशा करता हूँ आप लोगों को ये क्वेश्चन और इसका सॉल्यूशन और इसका ड्राई रन समझ में आया हो। Thank you for watching.